वेलकम टू बीड डिटल दोस्तों आज के बात करेंगे ABC ID किस तरके से आप मातर पाँच मिनट में बना सकते हैं किसी भी ओलाइन फार्म को अपलाई करने के लिए यदि आप इस्टुडेंट है तो आपको ABC ID की ज़रूरत पढ़ सकती है ABC ID का पूरा नाम है Academic Bank of Credit Ministry of Education Government of India की ओसे ये website launch कर दीग है Basically higher education के student के लिए ABC ID कंपन सरी है कई बार फार्म का अपलाई करने के लिए ABC ID मागी जा रही है ABC ID क्रिएट करने के लिए आपको वेबसाइट करना होगा abc.gov.in इसका लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्टन में जाएगा सबसे उपर आपको login का option मिलेगा यहाँ पे student और university का option मिलेगा सबसे पहले student पे आपको click करना होगा यदि आप student है उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का interface आजाएगा मेरी पहचान national single sign on G20 का logo आपको दिखाया देगा sign in करना होगा यहाँ पे आपको अधिया आपको digital account है तो बहुत अच्छी बात है नहीं है तो आपको digital account से यह auto fetch करना होगा और थाथ आपको account भी digital account में बनाना होगा यहाँ पे mobile number, user name, other option है इसको fill करके आप यहाँ पे sign in कर सकते हैं लेकिन अधिया पहली बार इस website का use करने जा रहे होगे तो यहाँ पे आपको new user के नीचे sign up का option मिलेगा signable option में आपको click करना होगा और click करने के बाद आप जो है dizyloker.meripachan.gov.in के official website पर आजाएंगे यहाँ पे sign up for dizyloker का option आजाएगा यहाँ पे आपको अपना mobile number फिल करना होगा धियान रखेंगे mobile number आप अधार से link वाला जो mobile number है वही फिल करेंगे तो बेतर रहेगा उसके बाद आपको generate OTP पे click करना होगा OTP फिल करने के बाद आपको verify OTP पे click करना होगा यहाँ पे इटियम का पीन होता है उस तरीके से four या six digit का पीन यहाँ पे confirm पीन में दो बार यहाँ पे अंटर कर सकते हैं और terms and condition का अपसेट करके आपको verify option पे click करना होगा यहाँ आपके सामने भी कुछ इस तरीके का message आता है यूजर नेम already exist please use a different username तो आपको अपना username चेंज करना होगा उसके बाद आप मेरी पहचान के official website में login कर जाएंगे आपको यहाँ पे logout option में दिखाए देगा proceed with KYC के option आपको दिखाए देगा यहाँ पे आपको आधा number mention करना होगा और verify वाले option पे click करना होगा आधा number फिल करने के बाद यदि आपके सामने कुछ इस तरीके का message आ रहा है आधा number already registered with DG Locker you can access your account using your credential तो यदि आपने इससे पहले DG Locker में account बनाया होगा तो इस तरीके का message आपको सो होगा उस condition में आपको DG Locker में दूसरे तरीके से login करना होगा verify के नीचे आपको एक option मिलेगा return to academic bank of credit इस वाले option पे आपको click करना होगा आप से पूछा जाएगा are you sure you want to return academic bank of credit तो आपको यहाँ पे yes पे click करना होगा इस तरीके का message आपको सो हो सकता है to get benefit of ABC please link your आधार in DG Locker अर्था DG Locker के ID में आपको आधार link करना होगा यहाँ पे आपको एक option मिलेगा go to DG Locker वाले option पे आपको click करना होगा DG Locker को official website को जिस तरीके से है जो इसको आप find कर सकते है dglocker.gov.in इसका link आपको हमारे वीडियो के description में मिल जाएगा इसका app भी आप use का सकते है यहाँ पे आपको sign up का option मिलेगा और sign in का option मिलेगा यदि आपने अभी तक अपना DG Locker account create नहीं किया है तो sign up वाले option में click करके आपको अपनी ID create करनी होगी यदि आपने ID बनाई थी आप password भूल चुके है तो sign in वाले option में click करना होगा sign in करने के लिए आपके सामने यहाँ पे दो option आएंगे या तो mobile का data fill करके या फिर आधार का data fill करके आप यहाँ sign in कर सकते हैं उसके बाद आपको next option पे click करना होगा आपको फिर six digit security pin enter करना होगा यदि यह आप security pin भूल चुके है security pin यहाँ create करना होगा उसके बाद submit option पे click करना होगा उसके बाद आप DG Locker account के अंदर access कर जाएंगे आपको यहाँ पे left hand में तीन लकीरे मिलेंगी यहाँ पे आप देख सेते issue document, search document और my profile और उसके बाद lockout option भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा DG Locker के अंतरकत आपको website मिलेगा academic bank of credit अर्थाथ ABC ID create करने का यहाँ पे join now का option मिलेगा इस पे आपको click करना होगा dglocker.gop.in के website में ही आपको ABC ID का option मिलेगा यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना name दिखाई देगा फिर आपको gender select करना होगा और admission year यहाँ पे select करना होगा जिस भी year में आप admission लेना चाहरे होंगे तो इसको आप यहाँ पे select कर सकते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे identity type में आप यहाँ पे scroll करेंगे तो आप अपना role number फिल कर सकते है, registration number, new admission भी फिल कर सकते है यहाँ करके भी आप यहाँ पे अपने university का name यहाँ पे search कर पाएंगे, ok बटन पे click करेंगे और आपको अपने institute का name यहाँ पे दिखाए देगा terms and condition का आपको accept करना होगा, उसके बाद get document पे click करना होगा डीजी लोगर website के अंतरगत आपको ABC ID दिखाए देगा, ABC ID के उपर आपको download का option दिखाए देगा, आप यहाँ पे download करके PDF form में भी इस ABC ID को download कर सकते है ABC ID अर्थाथ Academic Bank of Credit का जो ID कार्ट है कुछ इस तरीके से आपको यहाँ दिखाए देगा, सबसे पहले आपको name दिखाए देगा, data bar दिखाए देगा और आपको यहाँ पे नीचे ABC ID दिखाए देगा, जो कि 12 डिजिट का होगा, इसी ABC ID के मदद से आप online form को apply कर पाएंगे तो दोस्तो इस तरीके से आप djlogot.meripachan.ub.in की सायता से अपनी ABC ID क्रिएट का सकते हैं, इस वीडियो की रिगार्डिंग कोई और जान करें आपको चाही है, तो कमेंट कर सकते हैं, मिलते हैं, नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना ध्यान लेकिए, बाई बाई, ज जाहिए, म Chromatic Rehman, तोог है अपना लेकि वीडियो में जएखको में अपना लेकि यान आपको तो जह तुल के सायता कि देते हैं, इस याना आपको आपको आान दाने में आपको द Metroid का से आपको चुल्र, बाई। गवोर्ये हैं, थaltstyरी कर्पाना आपको सुल्याइं को से यात